सूरिकुमार यादव ने न्यूजिलन्ड की गेंदबाजी की धज्जिया उडाते हुए अपने टीट्वन्टी करियर का दूसरा शतक बनाया तो दुनिया भर के क्रिकेट एक्सपर्ट हैरान है कि जिस पिच पर इंडिया के बाकी बल्लेबाजों ने 79 गेंद में केवल 79 रन बनाये उसी पिच पर सूरिकुमार यादव ने ऐसी बल्लेबाजी की कि मानवो किसी क्रिकेटेक्सपर्ट को सलाम करने पर मजबूर कर दिया एंगलिंड के पुर्व कपतान माइकल बॉन ने सूरिया के शतक पर कहा वाउ सूरिकुमार यादव दुनिया के क्रिकिट में ऐसी बलेबाजी बहुत कम बलेबाज कर रहे हैं वही विरेंद्र सहवाग ने सूरिकुमार यादव की पारी पर कहा स्काई में आजकल हमेशा आग लगी रहती है सूरी कुमार अपनी खुद की लीग की अलग बल्लेबाज है इर्फान पठान ने सूरी कुमार यादव को सलाम करते हुए कहा सूरी कुमार यादव किसी भी प्लानेट पर बल्लेबाजी कर सकते हैं सूरी कुमार यादव ने अपने दूसरे शतक के पहले पचास रन 32 गेंद में बनाए थे और अगले पचास रन सिर्फ 19 गेंद में बना दिये जो बताता है कि डेथ ओवर्ज में सूरी कुमार यादव ने जिस तरह न्यूजिलन की गेंद बाजों की धुलाई की वो गजब है सूरिया का बल्ला हर देश की जमी पर जिस तरह आग उगल रहा है वो साफ करता है कि अब लंबे समय तक सूरिया को नंबर वन के पायदान से किसी भी बल्लेबास के लिए हटाना मुश्किल है भले ही वर्ल्ल कब सेमी फाइनल में सूरी कुमार यादव चूप गए हो लेकिन सूरी कुमार यादव की कंसिस्टेंसी कम मालकी है और सूरी कुमार लगातार ऐसी पारियां खेल रहे हैं जो पिछली वाली से बहतर होती है क्या सूरिया लंबे समय तक नंबर वन के पायदान पर यूही टिके रहेंगे क्या आपको सूरिया की आज की पारी उनकी बैस्ट पारी लगी कमेंट बॉक्स पर अपती राय जरूर दे और चैनल को तुरन सब्सक्राइब करें